हेलो एवरीवन, आज है 28 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Kalyan Jewellers के बारे में। देखिए 107 108 रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है, भयंकर गिरावट आई है आज 9% तक Kalyan Jewellers का शेयर गिर चुका है। काफी बड़ी गिरावट है। वीडियो में बातचीत भी करेंगे कि इस गिरावट की वजह क्या है, क्योंकि बड़ी क्वांटिटी में बिकवाली आई है यहाँ पर और हैंड एक्सचेंज कह सकते हो आप यहाँ पर, और उसके बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस जरूर करेंगे और साथ में ये भी चर्चा करेंगे कि खरीदारी के मौके हैं भी कि नहीं, सपोर्ट कहाँ पर है, रेजिस्टेंस कहाँ पर है। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Kalyan Jewellers में आज गिरावट है, 9% तक गिरा है। पिछले एक हफ्ते में अगर आप देखोगे तो गिरावट काफ़ी बड़ी है, एक सौ इक्कीस रुपये से गिरकर नीचे आया है। एक सौ इक्कीस रुपये से ये गिरकर नीचे आया ज़रूर है। एक महीने में अगर हम देखेंगे तो काफ़ी अप्स एंड डाउन्स वाला माहौल रहा है। इससे पहले अगर आप देखोगे तो एक सौ सात रुपये से एक बढ़िया बाउंस बैक आया था, एक सौ बाईस तक गया, फिर वापस थोड़ा सा गिरा एक सौ चौदह पे गया, वापस तेजी दिखाई एक सौ बाईस पे गया, वापस अभी ये गिर रहा है। तो इससे पहले भी एक टाइम था जहां पर ये एक सौ आठ रुपये के आसपास रहा था और वहीं से अच्छा बाउंस बैक भी आया था। एक साल की अगर हम बात करेंगे तो एक साल में पचास परसेंट का बढ़िया इसने ग्रोथ दिखाया है। आप देखो शेयर पचपन रुपए का था, बड़ी रफ्तार पकड़ी थी इसने, एक सौ इकतीस रुपए तक गया और अभी अगर आप देखो तो कंसोलिडेट वाले फेज में ज़रूर है और मैं उम्मीद करूंगा कि ये जो सौ रुपये का रेंज है वहाँ पर एक सपोर्ट मिलना चाहिए। खास करके एक सौ पाँच रुपये पर अगर आप देखो तो इससे पहले भी कई बार ऐसा हुआ है कि इसी रेंज से इसने हमेशा बाउंस बैक दिखाया है। एक सौ पाँच से एक सौ आठ रुपये के बीच से इसने बाउंस बैक दिखाया है। अगर यहाँ पर ये टिक जाता है तो आने वाले दौर में थोड़ी सी रफ्तार एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर मान लो कि ये सौ रुपये का लेवल तोड़ देता है तो फिर अस्सी रुपये तक के भी टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। तो सब कुछ यहाँ पर डिपेंड करता है कि इस रेंज को ये सस्टेन कर पाता है कि नहीं। बड़ी अपडेट्स यहाँ पर ये है कि ग्यारह परसेंट तक गिर गया क्योंकि एक बड़ी ब्लॉक डील हुई यहाँ पर, थर्टी नाइन मिलियन शेयर्स एक्सचेंज हुए और यही वजह है कि आज शेयर आपको इस तरीके से गिरते हुए नजर आए। एक सौ पाँच रुपये तक चला गया था आज ये और काफ़ी बड़ी गिरावट कह सकते हो कि यहाँ पर देखने को मिली है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक सौ आठ रुपये की कीमत पर thirty three point eight million shares यहाँ पर एक्सचेंज होते हमें नजर आए। तकरीबन थ्री पॉइंट थर्टी परसेंट का टोटल स्टेक है ये, और इतनी बड़ी क्वांटिटी में जब हैंड एक्सचेंज होंगे और वो भी डिस्काउंट प्राइस पर एक सौ आठ रुपये के प्राइस पर ही ये एक्सचेंज हुए हैं। और according to the media report, Warburg Pincus, one of the key investors in Kalyan Jewellers, was likely to offload a two point five percent stake in the company through a block deal today. मतलब वारबर्ग पिंकस ने तकरीबन टू पॉइंट फाइव परसेंट की स्टेक्स यहाँ पर बेची है और एक की इन्वेस्टर्स रहे हैं ये और इस कंपनी में, और देखा जाए तो बहुत बड़ी क्वांटिटी है ये, ठीक है, बहुत बड़ी क्वांटिटी है। As on December thirty first twenty twenty two, Hydel Investment Limited held two seventy one point fifty four million और twenty six point thirty six percent stake in Kalyan Jewellers. तो एक बहुत बड़े इन्वेस्टर्स यहाँ पर हाइडल इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और देखो Kalyan Jewellers अगर देखा जाए तो इंडिया के top five retail gold jewellery company में शामिल है और इन्होंने आईपीओ के बाद अपने कई नए शोरूम्स भी खोले हैं। पहले Kalyan Jewellers की जो मेन मार्केट थी वो साउथ इंडिया तक सीमित थी, लेकिन अब नॉर्थ इंडिया में भी काफ़ी बड़ा एक्सपेंशन इन्होंने किया हुआ है। अब देखिए Kalyan Jewellers has 138 showrooms across 21 Indian states and union territories. Also the group has 31 showrooms across 4 countries in the middle in the Middle East. Middle East में भी तकरीबन 31 शोरूम्स हैं इनके। और इनकी रेटिंग्स अगर आप देखोगे तो इंडिया रेटिंग ने इनको जो रेटिंग दी है वो पॉजिटिव में रखा है, आउटलुक जो है वो पॉजिटिव इनका रखा हुआ है। टेक्निकल व्यू की तरफ अगर हम नज़र करेंगे तो भैया टारगेट थोड़ा सा नेगेटिव है और 97 रुपीज़ का है, सपोर्ट 107 105 रुपये के आसपास ज़रूर, जो जो कि मैंने आपको पहले ही कहा कि अगर आप ग्राफ भी देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इससे पहले भी 105 से इसने बाउंस बैक दिखाया था, 120 रुपये तक गया, वापस गिरकर 105 पर आया, वापस बाउंस बैक दिखाया था इसने 118 तक गया, वापस गिरकर 107 पर आया था, वापस वहां से बाउंस बैक दिखाया 120 पर आया। तो कहीं ना कहीं 105 और 107 रुपये का जो रेंज है वो एक सपोर्ट के तौर पर यहाँ पर काम करना चाहिए और जब तक वो सपोर्ट इंटैक्ट है आने वाले दौर में आपको 120 रुपये तक के लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर वो सपोर्ट टूट गया तो नीचे थोड़ी सी और डिप भी आपको देखने को मिलेगी, तब और डाउन साइड भी आपको शायद यहाँ पर देखने को मिल सकती है। Kalyan Jewellers काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड आज यहाँ पर हुए हैं। आज देखिए 4 करोड़ से भी ज़्यादा क्वांटिटी में आज शेयर यहाँ पर ट्रेड हुए, बड़ी क्वांटिटी ट्रेड होती हुई नजर आई है। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें तो according to money control user 17% लोग कह रहे हैं कि बेच दो, 83% के लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी में अगर हम नजर करेंगे तो कंपनी में इनसाइडर ट्रांजैक्शन में आप देखो तो हैंड एक्सचेंज ही हुए हैं। प्रमोटर ग्रुप में भी अगर आप देखोगे तो गिफ्ट के थ्रू यहाँ पर आप देखिए प्रमोटर ग्रुप ने खरीदारी एक्विजिशन यहाँ पर हुई इतने सारे शेयर्स की सात मार्च सात मार्च को। इवन आप इससे पहले भी अगर देखो तो बड़ी बड़ी क्वांटिटी में यहाँ पर खरीदारी हुई है, ठीक है, कुछ ने बेचा है कुछ ने खरीदा, हैंड एक्सचेंज सिंपल यहाँ पर कह सकते हो, लेकिन हाँ बड़ी क्वांटिटी में खरीदारी कह सकते हो कि देखने को मिली है। कंपनी में डिविडेंड की अगर हम बात करेंगे तो कोई डिविडेंड इसने पे नहीं किया है अब तक। इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स अभी कब आएंगे कोई डेट सामने नहीं आई है। और कंपनी के रेवेन्यू देखो तो अच्छे हैं, 9000 करोड़ से भी ज़्यादा के इनके रेवेन्यू रहे, जो कि अब तक के सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू है और ये आगे वाले और ये आने वाले दिनों में और बढ़ते नजर आएंगे। रीजन सिंपल है कि और नए शोरूम्स खोले हैं, वहां से बिजनेस बढ़ा है इनका। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट में भी तेजी आई है, 214 करोड़ का प्रॉफिट 2022 में दिखाया था इसने। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे नजर करेंगे तो भी अच्छे हैं यहाँ पर। अब देखिए 3400 करोड़ थे, फिर गिर के 2800 पे आए, फिर बाद में 3300 रहे, फिर 3400 रहे, फिर 3885 करोड़ के आसपास रहा। मतलब प्रॉफिट मतलब रेवेन्यू में डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि तेजी तो आई है यहाँ पर, तेजी तो है इनके रेवेन्यू में। और देखो दिसंबर वैसे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इनका, हो जाता है क्वार्टर, क्योंकि शादी वाला सीज़न होता है, लोग खरीदारी करते हैं। और दूसरी बात मार्च क्वार्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा इनके लिए, और उम्मीद करेंगे कि और अच्छा मतलब नेक्स्ट क्वार्टर के जो रिजल्ट्स है वो अच्छा है इनके।
प्रॉफिट पे नज़र करेंगे तो प्रॉफिट भी अच्छे रहे क्वार्टरली आप देखेंगे जो 72 करोड़ था, 108 था, फिर 106 था, फिर 149 करोड़, मतलब बड़ी क्वांटिटी में, मतलब बहुत बड़ा प्रॉफिट कह सकते हो कि इन्होंने कमाया ज़रूर है लास्ट क्वार्टर में। Kalyan Jewellers देखा जाए तो भैया कंपनी का जो पी रेशो 53 का है, आज की गिरावट के बाद शायद थोड़ा सा और कम हो जाएगा। सेक्टर पी 125 का है, सस्ता ज़रूर है, 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। शेयर होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास होल्डिंग 60.54% की है, 2.11% की जो होल्डिंग है वो म्यूचुअल फंड के पास है, 0.78% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, एफआईएस के पास 28.73% की होल्डिंग है, रिटेल और अदर्स की मिलाकर 7.84% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 3.82% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। अब मार्च क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी कि किसने बेचा किसने खरीदा, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि भैया किसने कितनी क्वांटिटी यहाँ पर बेची है, जो हैंड एक्सचेंज हुए है वहाँ पर क्या सीन हुआ है। देखो कंपनी अच्छी है और मैं मानता हूं कि आने वाले दौर में भी देखो गोल्ड में जो अच्छी कंपनी है टाइटन की अगर आप बात करो वो तो अच्छा परफॉर्म कर ही रही है। देखो भविष्य का टाइटन मैं नहीं कहूँगा इसको, लेकिन पोटेंशियल इसमें ज़रूर है कि टाइटन जितना बड़ा तो नहीं बनेगा, लेकिन हाँ नुकसान नहीं करेगा। और दूसरी बात यह है कि एक सौ सात, सौ एक सौ पाँच से एक सौ सात रुपये का जो रेंज है वो एक सपोर्ट के तौर पर काम करेगा जब तक वो इंटैक्ट है, मेरे हिसाब से यहाँ पर बने रहना चाहिए। लेकिन अगर वो टूट गया तो फिर और फर्दर करेक्शन भी देखने को मिलेंगे। तो अभी इतना ही कहूँगा कि खरीदारी करने के मौके अभी तभी है जब ये इस लेवल को मेंटेन कर पाए। अगर ये नहीं कर पाता है तो फर्दर फॉल भी देखने को मिल सकता है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Kalyan Jewellers के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.